प्रिटिश लहसे में हिंदी बोलने वाले बच्चों उपर निशाना साधा है दरसल ट्विटर पर एक यूजर ने इटली के संसद में पेश किये गए उस बिल पर रियक्ट किया जिसमें अंग्रेजी सहित सभी विदेशी भाषाओं पर रोक लगाने की अपील की गई थी ताकि देश में कम्यूनिकेशन को बहतर और कल्चर को बनाये रखा जा सके इसके साथ ही अंग्रेजी को लेकर लोगों की जुकाव को भी कम किया जा सके वही इटली केस बिल पर रियक्ट करते हुए यूजर ने कहा मुझसे भले ही नफरत करिये लेकिन हमें भी ऐसा करने की जरूरत है गुरुग्राम में बच्चे केवल अंग्रेजी में बोलते हैं लेकिन वे मुश्किल से हिंदी समझ पाते हैं और हिंदी में बात करना तो बूल ही जाएए ट्विटर पर सामनी आये इस ट्विट पर रियक्ट करते हुए कंग्या ने अपनी राय रखी और बिटिश लहजे में हिंदी बोलने वाले बच्चों को इरिटेटिंग बताया एक्ट्रिस ने कहा मैं जानती हूँ कि मैं ट्रोलिंग को नियोता दे रही हूँ लेकिन इमानदाई से कहूँ तो अंग्रेजी बोलने वाले देसी बच्चे जो सेकंड हैं बिटिश लहजे में हिंदी बोलते हैं वेकेवल चिड और इरिटेट करने वाले होते हैं जबकि वो बच्चे जिनके पास देसी लहजा स्वैड है और अच्छे से हिंदी संस्कृत बोलते हैं वो बैस्ट है बता दे कंग्ना इस ट्विट के बाद सुर्ख्यां बटो रही हैं और कंग्ना का ये ट्विट सोशल मीडिया पर तेजी से वालल हो रहा है अब अगर बात करें कंग्ना के वर्ट फ्रेंट की तो बता दे एक्ट्रिस इन दिनोव फिल्म एमर्जिंसी में काम कर रही हैं हाल ही में उन्होंने फिल्म की शूटिंग पोरी होने की जानकाई दी थी बता दे एमर्जिंसी का टीजर रिलीस हो चुका है जानकाई के लिए बिता दे फिल्म में कंगना प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी के किर्दार में नज़राएं की फिलहाल फिल्म की रिलीज डेट अभी फाइनल नहीं की गई है तो आपके स्वीडियो पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम जानकाई जानने के लिए देखते रहे News Nation का Digital Platform